Onida के 2023 Latest Model AC का इस वीडियो में मैं करने वाला हूं रिव्यू। इन्वर्टर एसी है जो ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा एनर्जी एफिशिएंट रहता है। 42 इयर्स पुराना ब्रांड है Onida, तो आप बिल्कुल आंख बंद करके ट्रस्ट भी कर सकते हो। मेक इन इंडिया का प्रोडक्ट है, इंडिया का ही ब्रांड है। फटाफट से इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि इस एसी में ऐसा क्या खास है जो कि इसको बाकी एसी से अच्छा बनाता है। दोस्तों ये Onida के एसी बहुत ही ज़्यादा पावरफुल कूलिंग और हाई Efficiency के हिसाब से बनाए गए हैं। तो अगर आप चाह रहे हो ना कि भैया पावरफुल कूलिंग और जल्दी से जल्दी ठंडा करने वाली एसी चाहिए और बहुत कम एनर्जी ले, तो ये आप एसी कर सकते हो। यहाँ पर एक एरो आता है, उस एरो पर क्लिक करके नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगे, डायरेक्ट लिंक्स हैं, एफिलिएट लिंक्स हैं ऑब्वियसली। उस लिंक्स पे क्लिक करके आप डायरेक्टली Amazon या Flipkart पे पहुंचेंगे, जहाँ पे एसी अवेलेबल है, वहाँ से खरीद सकते हैं। कुछ ऑफलाइन स्टोर्स की डिटेल्स भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि आप जाके खुद एक्सपीरियंस करके खरीद पाएँ। पैन इंडिया ये अवेलेबल है तो आपको प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। डायरेक्टली चलते हैं और पूरी वीडियो में इसके फीचर्स, इसकी आउटडोर यूनिट, इंडोर यूनिट, सब जो भी हैं, डिज़ाइन के साथ साथ फीचर्स, कूलिंग टेस्ट, सब आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ।
जब भी आप एसी खरीदते हो तो तीन चीज़ें देखी जाती हैं कि ब्रांड अच्छा है कि नहीं, आपका क्या उसमें एनर्जी सेविंग्स होने वाली हैं, तीसरा आपके रूम की कैपेसिटी के हिसाब से कौन सा मॉडल लेना है। ये 5 स्टार में भी आता है, 3 स्टार का है, 2 टन का है इसलिए 3 स्टार का आता है। अगर आप 1.5 टन का लेंगे तो 5 स्टार के ऑप्शन में भी आता है। Onida का ब्रांड है, 42 ईयर्स का ब्रांड है, तो उसमें भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। वारंटी भी आपको अच्छी मिलती है एंड बहुत सारे फीचर्स इसमें और भी एक्स्ट्रा मिल जाते हैं। Let's talk about them. तो फाइनली एसी यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। चूँकि मेरा रूम बड़ा था, मैंने 2 टन का मंगवाया था। आप लोगों को कुछ चीज़ें बता देते हैं जो कि इसके फीचर्स हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन फीचर्स से पहले मैं थोड़ा सा ना डिज़ाइन पर्सपेक्टिव पर बात करना चाहूँगा। तो ऑब्वियसली इसमें बहुत सही डिज़ाइन है। सेंटर में आपको Onida लिखा हुआ मिलता है, वहाँ पर 3 स्टार की रेटिंग है। 2 टन वाले मॉडल में आपको 3 स्टार की रे-, रेटिंग ही मिलेगी। ये Trendy इन्वर्टर वाला एसी है, इसके 2-3 मॉडल आते हैं जो, जो आपकी स्क्रीन पर आ रहे हैं। अटेंशन टू डिटेल आपको बताता हूँ। यहाँ पर छोटी सी लिड है तो उस पर लिखा हुआ है कि मैनुअली इसको खोलें ना, ये ऑटोमेटिक होगा। लेफ्ट साइड की बात करें तो यहाँ पर टोल फ्री नंबर लिखे हुए हैं, जब कि आप हेल्प कर, जब आपको हेल्प चाहिए हो तो आप सीधे सीधे कॉल कर सकते हो उनको। एंड राइट साइड पे इसकी सीरियल नंबर वगैरह दिए है, क्योंकि जब कॉल करोगे तो सीरियल नंबर भी बताना पड़ता है फॉर इंस्टॉलेशन पर्पसेज और सम अदर पर्पसेज, जो कि आप इसकी सर्विस करवाना चाहते हो या फिर इसमें कोई खराबी आती है तो ठीक करना चाहते हो। Onida की एसी की ये कुछ बातें थी डिज़ाइन में जो मुझे बहुत अच्छी लगी। अब बात करते हैं फीचर्स की। मैं तो ये सोच रहा हूँ कहाँ से शुरू करूँ, there are so many things. सबसे पहले तो जो 2 टन के और भी एसी है मेरे पास, उससे थोड़ा सा बड़ा है, जो कि अच्छी चीज़ है अगर आपको थोड़ा सा लुक का पंगा नहीं है तो। अगर लार्ज इंडोर यूनिट है तो आपकी कूलिंग ज़्यादा पावरफुल होती है, ज़्यादा फास्ट होती है और एयर थ्रो बहुत अच्छा होता है। तो आई तो लाइक it. सबसे पहले तो डिज़ाइन बहुत अच्छा है, मैंने आपको बताया, और लार्ज इंडोर यूनिट होने की वजह से आपकी पावरफुल कूलिंग भी रहेगी। इसमें 5 तरह के मोड आते हैं। They are Onida is calling it flexi cooling. कुल मिला के 5 मोड है, फेदर, एफिशिएंट, सेंसी, सुपर और टर्बो। ये 40, 60, 80, 100 और 120 परसेंट पे इस एसी को चलाएंगे। और अकॉर्डिंग टू द, क्योंकि अगर मान लीजिए एक दो एक ही इंसान है तो आप चालीस परसेंट पर चलाएंगे फेदर कूल पे, दो इंसान है तो आप साठ परसेंट पर चलाएंगे, तीन चार लोग हैं पूरी फैमिली है तो आप अस्सी परसेंट पर चलाएंगे। अगर जल्दी कूल करना चाहते हो या फिर ज़्यादा लोग हैं तो सौ, अगर पार्टी हो रही है तो भैया एक सौ बीस परसेंट। उस हिसाब से इसमें पाँच छः कूलिंग मोड्स दिए गए हैं जो कि बहुत एफिशिएंटली काम करते हैं। एक चीज़ और, इसमें फोर वे स्विंग मिलता है, तो आप एयर फ्लो को मोर एक्यूरेटली डायरेक्ट कर सकते हो अपनी तरफ। अगर किसी रूम के किसी कोने में आपको एयर फ्लो चाहिए तो। अभी मैंने फ़िलहाल एसी बंद कर रखा है बिकॉज मैं नहीं चाहता ऑडियो ख़राब हो यार, यहाँ सीधी हवा आएगी माइक में घुस जाएगी और ऑडियो बहुत टेरेबल हो जाएगी। वैसे ही आवाज़ गूंज रही है, उसी से मुझे छुटकारा पाना है। Onida की एक टेक्नोलॉजी है, उसका नाम है B L D C technology. उस टेक्नोलॉजी के जरिए बहुत सारी चीज़ें इसमें अच्छी हो जाती हैं, जैसे कि air throw obviously, efficiency, silent operation, noise कम आता है, सौ तरह की चीज़ें अच्छी हो जाती हैं। तो B L D C technology वाले एसी ज़्यादा बढ़िया रहते हैं और Onida ने B L D C technology पे आप ऑप्ट किया है, जो कि बहुत अच्छी बात लगी मुझे। प्यूरिफिकेशन की बात करें तो इसमें तीन तरह के फिल्टर हैं। सबसे पहले तो anti dust filter, anti viral silver filter and active carbon filter. तो कुल मिला के आपको प्यूरिफिकेशन में तो कोई दिक्कत है नहीं, एकदम फ्रेश एयर मिलने वाली है कुल मिला के इन तीन फिल्टर हैं जो उनसे। कॉपर कॉइल्स तो हैं ही, उसके साथ साथ आपको हाइड्रोफिलिक ब्लू फिन्स मिलती हैं, जिससे कि आपका सारा कोरोजन वगैरह का प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाता है और जो मॉइस्चर है वो आ, उस फिन्स पर डटता नहीं है। मतलब आप ऐसे मॉइस्चर रह जाता है तो उसमें फंगस या फिर बैक्टीरियल ग्रोथ ना हो, उसकी वजह से वो रहेगा ही नहीं। दूसरी चीज़ इसमें आपको एयर ड्राई टेक्नोलॉजी मिलती है जो कि इसी से संबंधित है। कुल मिला के जब आप एसी को कूल मोड पर चलाते हो तो और बंद कर देते हो तो बंद तो एसी हो जाएगी, बट उस टेक्नोलॉजी की वजह से इसके ब्लोअर थोड़ी देर तक चलते रहेंगे और वो जो थोड़ा बहुत मॉइस्चर रहता है उसको पूरा सुखा देंगे ताकि मॉइस्चर बिल्कुल रहे ही ना और आपकी एकदम प्योर और फ्रेश एयर हमेशा आती रहे एंड पावरफुल कूलिंग हमेशा होती रहे। तो आप नेक्स्ट टाइम इसको स्टार्ट करो। ऑब्वियसली इसमें एंटी फ्रीज थर्मोस्टेट मिलेगा आर थर्टी टू वाला। टेन ईयर्स की वारंटी मिलती है आपको इन्वर्टर वाले, इन्वर्टर कंप्रेसर वाले एसीज पर। फाइव ईयर्स की वारंटी मिलती है फिक्स स्पीड कंप्रेसर पर और एक ईयर की वारंटी मिलती है पूरे एयर कंडीशनर पर। कुछ और चीज़ें हैं जो आप सेल्फ एक्सप्लेनेटरी हैं तो मैं आपको पॉइंट आउट कर देता हूँ, जैसे कि फायर रेजिस्टेंस, पीसीबी इंक्लोजर मिलेगा, एयर ड्राई टेक्नोलॉजी मैंने आपको बताई दिया, हिडन एलईडी डिस्प्ले मिलेगी जो कि सेंटर में काफ़ी अच्छी दिख रही है, उसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। फास्टर कूलिंग ऑब्वियसली इतने बड़ी इंडोर यूनिट है तो फास्टर कूलिंग रहेगी और फास्टर कूलिंग का टेस्ट हमने किया था, वो मैं आपको फुटेज चला के दिखा देता हूँ। ये एसी रूम को कूल कितनी देर में करता है, ये आपका फेवरेट क्वेश्चन है ना। हमारे पास है एको डॉट फिफ्थ जनरेशन जिसके अंदर टेम्परेचर सेंसर बिल्ट इन है। मेरे रूम का साइज़ जिसमें ये दो टन का एसी लगा हुआ है, दो सौ तीस स्क्वायर फीट।
और सीलिंग थोड़ी सी बड़ी है, बारह फीट की है, तो देखते हैं कितनी देर में कूलिंग करता है। जहाँ तक है पंद्रह से बीस मिनट हो जाना चाहिए। हम हर पाँच मिनट में टेम्परेचर नापेंगे और देखेंगे कि कितनी देर में रूम जल्दी कूल हो रहा है।
एसी को मैंने हाई कूलिंग वाले मोड पर सेट किया था 120% में, और उसमें देखा जा रहा है कि 28 डिग्री टेम्परेचर था रूम का, and after turning it on 21 minute के अंदर टेम्परेचर 21 आ गया, जो कि ठंडा माना जाता है मेरे हिसाब से। तो काफ़ी सही परफॉर्मेंस है।
पचपन डिग्री पे काम करेगा तो नॉर्थ इंडिया में जहाँ बहुत ज़्यादा टेम्परेचर रहता है, जैसे कि राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, वहाँ पे आप इसको ईजिली लगा सकते हो। पचपन डिग्री में भी ये कूल करेगा, प्रॉब्लम वहाँ पे भी नहीं आएगी आपको। हंड्रेड परसेंट कॉपर कॉयल है आउटडोर यूनिट में भी, और उन पर भी आपको कोटिंग मिल जाएगी ब्लू वाली। एंड लॉन्ग पाइपिंग फ्लेक्सिबिलिटी आपको मिलती है अप टू 25 मीटर्स। मतलब अगर आप किसी बिल्डिंग में रहते हैं, मान लीजिए ग्राउंड फ्लोर पे, एंड uh, आपको ऊपर लगाना है तो 25 metre is equal to like कुछ सत्तर अस्सी फीट के आसपास होता है, उतनी दूर तक आप इसके आउटडोर यूनिट को लगा सकते हो अगर पाइपिंग हो रखी है तो। मेरी पाइपिंग हो रखी थी, मेरी भी थर्ड फ्लोर पर लगी हुई है, करीबन दस बारह मीटर तो मेरा भी था, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आई मुझे। एंटी कोरोसिव ब्लू फिल्म मैंने आपको पहले बताया। एक इंटरेस्टिंग चीज़ आपको और बताना चाहता हूँ, आपको इसमें लो नॉइस ऑपरेशन मिलता है because of acoustic jacket. Compressor में ना एक अकूस्टिक जैकेट लगी हुई है जिससे कि आपका आवाज़ एसी की काफ़ी कम हो जाती है।
अगर हम आउटडोर यूनिट की बात करें तो यहाँ पे भी आपको फिन्स पर ब्लू कोटिंग मिलेगी जैसे मैंने पहले बताया, और इसमें डबल रो कंडेंसर भी मिलता है जिससे कि आपको ज़्यादा अच्छी कूलिंग मिलती है। I really have to say that I just love the remote of Onida AC. Okay, आप लोग को बोलते हैं कि रिमोट से तो क्या ही फ़र्क पड़ जाएगा, बहुत सारा फ़र्क पड़ता है सर। सबसे पहले तो आप कोई भी की प्रेस करते हो, अगर ये ऑन स्टेट में है, लाइक अभी ऑफ हो गई, अभी कोई बटन प्रेस करेंगे तो लाइट नहीं जलेगी। अगर ऑन करेंगे, अभी तो एसी ऑन, अभी एसी ऑन नहीं किया, एसी की तरफ पॉइंट करके चालू करेंगे तब ये लाइट जल मतलब ऑन हो जाएगी। अब ये ऑन स्टेट में है तो हम कोई भी बटन प्रेस करेंगे तो चार सेकंड तक लाइट जलती है। आप लोगों को बता देते हैं, कुछ मेन्यू वाला बटन दबाते हैं तो आपको डिस्प्ले, प्योर एयर, नीचे वाईफाई, स्लीप और आई फील वाला ऑप्शन मिल जाता है। आई फील वाला जो ऑप्शन है ये है हमारे काम का, क्योंकि इसमें इस रिमोट में जो शायद टेम्परेचर सेंसर लगा हुआ है, आई थिंक ये पीछे लगा हुआ है, ये सेंसर के ज़रिए रिमोट के आसपास जो टेम्परेचर है उसके अकॉर्डिंग रिमोट सेंसर कूलिंग होगी। जो भी टेम्परेचर कंट्रोल है या फिर फैन कंट्रोल है वो ऑटोमेटिक होगा सारा। तो कोशिश करना इस रिमोट को यूज़र जो जिस जहाँ पे हवा चाहते हो वहाँ पे रखें, या फिर अगर आप अपने ऊपर हवा चाहते हो तो अपने पास में रखें, साइड टेबल पे, बेड साइड टेबल पे, वहाँ पे। बाकी इसमें और भी ऑप्शन है प्योर एयर का, तो सारे जो भी फिल्ट्रेशन सिस्टम है वो सारा काम हो जाएगा चालू, दोनों भी चालू हो जाते हैं प्योर एयर और आई फील। उसके बाद वाईफाई इस पर्टिकुलर मॉडल में अवेलेबल नहीं है, बट जिन मॉडल में अवेलेबल है उनके लिए है। और इसके बाद ये आ जाता है अपना फाइव इन वन वाला कूलिंग वाला, जो फेदर कूल वाले मैंने पांच ऑप्शन बताए थे उसके लिए। अब इसको दबाएंगे तो C one, C two, C three, C four, ये फोर्टी, सिक्सटी, एट्टी और हंड्रेड का है। जैसे आप इसको एक बार दबा देंगे तो सी वन में फोर्टी परसेंट पे अब ये चालू हो गया। अभी हम टेम्परेचर चेंज किया
और वो तीन चार सेकंड तक डिस्प्ले में टेम्परेचर देखेगा, उसके बाद वापस से ये सी वन दिखाने लगेगा। मतलब ये फोर्टी परसेंट पे चल रहा है और हमें मालूम भी पड़ता रहेगा स्क्रीन पर कि हाँ भैया इतना ही टेम्परेचर, मतलब इतना सी वन पे ही चल रहा है और टेम्परेचर हमने सेट कर दिया था। अगर आप पूछ रहे हो कि वन ट्वेंटी परसेंट वाला कैसे लगाएंगे, तो ये है एच सी वाला मोड, इसको आप दबा देंगे तो फुल जितनी भी इसकी पावर है वन ट्वेंटी परसेंट पर फुल तरीके से कूलिंग करेगा, फास्टेस्ट कूलिंग जितनी भी ये कर सकता है उस स्पीड में करेगा और आ, काम आपका हो जाएगा। टेम्परेचर ऊपर ज़्यादा इसमें आपको सपोर्ट नहीं करेगा, इसको ऑफ करेंगे तब आप नॉर्मल मोड में चला रहे हैं तो टेम्परेचर ऊपर नीचे कर सकते हैं। आप लोगों को ये मोड वाला बटन भी मिलता है जिसमें आपको ड्राई, कूल और फ़ैन, हीट और ऑटो मोड मिल जाता है। ऑटो मोड पे आप टेम्परेचर कंट्रोल नहीं कर सकते हो, बाकी मोड्स में कर सकते हो। एक फ़ैन वाले मोड में भी आप टेम्परेचर को कंट्रोल नहीं कर सकते हो। तो प्यारा सा रिमोट है, दो बैटरी डलती हैं इसमें, ज़्यादा तो ख़ास नहीं है, दो ही बैटरी डलती हैं, तीन ट्रिपल ए वाली, ऐसा कुछ ऐसा अलग नहीं है जो मैं आपको बताऊं, सिंपल सा है। लाइट वाला फंक्शन मुझे बढ़िया लगा। और जब आप टेम्परेचर एक साथ चार पाँच डिग्री कम करते हो तो रिमोट में वो चेंज हो जाता है, फिर वो इकट्ठा एक ही बार सेंड करता है एसी पे, फिर आवाज़ आती है। जी आप भी आप ऑन ऑफ करोगे या टेम्परेचर चेंज करोगे तो एसी में आवाज़ तो आएगी ही, वो तो है ही। और लास्ट चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो रिमोट सेंसर कूलिंग है वो कंटिन्यूसली डेटा भेजता रहता है आपके एसी में। और अगर मान लीजिए बहुत ज़्यादा देर तक स्टैंड बाई पे पड़ा हुआ है या फिर ऐसा कुछ है या फिर बैटरी ख़त्म हो जाती है, तो फिर एसी अपने अकॉर्डिंग जो टेम्परेचर है, एम्बिएंट टेम्परेचर, उसके अकॉर्डिंग टेम्परेचर को सेट करना चालू कर देता है। I just love the remote, I think आपको भी पसंद आएगा।
ओके, तो लेट्स टॉक अबाउट कंक्लूजन. सब चीज़ें जो मैंने इस वीडियो में बताई आपको आइडिया लग गया होगा कि क्या है। अब मैं कंक्लूजन बताता हूँ। कंक्लूजन ये है कि इस एसी को मैं करीबन पंद्रह दिन से यूज़ कर रहा हूँ और पंद्रह दिन में I am just amazed कि कोई एसी इतना जल्दी ठंडा कैसे कर सकता है रूम को। टेस्ट करके देखा हमने, आपने उस टेस्ट में देखा कि कितना 20 मिनट के अंदर टेम्परेचर 8-9 डिग्री कम हो गया था, जो कि बहुत अच्छी परफॉर्मेंस मानता हूँ मैं, क्योंकि जब बहुत ज़्यादा गर्मी होगी ना तो आपका मान लीजिए 30, 35, 40 डिग्री टेम्परेचर है तो वो तुरंत के तुरंत आपका 20-25 मिनट में ही थर्टी से नीचे आ जाना चाहिए, जो नॉर्मल कैलकुलेशन कहती है। और अगर थोड़ा आधा घंटे के आसपास चल गया तो और नीचे आ जाएगा 24-25, which is a room temperature जो हम चाहते हैं। मेरे हिसाब से मैं तो 24 ही चाहता हूँ। एफिशिएंसी की बात करें तो बहुत अच्छी ऑलरेडी होने वाली है। मैं हमेशा से कहता हूँ 24 पे चलाना चाहिए। यहाँ पे भी लिखा हुआ है raise your AC temperature by one degree, reduce power bills by six percent. तो अगर 24 पर भी नहीं चला रहे ना तो इन्वर्टर एसी आप टेंशन मत लीजिए, एफिशिएंसी इसकी बहुत अच्छी रहने वाली है, आपके बिजली के बिल्स बढ़ने नहीं वाले हैं। पावरफुल कूलिंग मैं आपको पहले बता चुका हूँ, हाई एफिशिएंसी मैंने आपको बता दिया। इस एसी का रिमोट भी बहुत सही है, आपका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा होने वाला है। If you want to like timer भी सेट करने का उसमें आपको ऑप्शन मिल जाता है। अगर आपको एसी ऑफ करना है आप उसमें टाइमर लगा दीजिए, दो घंटे बाद ऑफ हो जाएगा। ऑन का टाइमर तब लगेगा जब रिमोट में एसी ऑफ स्टेट में है, तब जाके आप उसमें ऑन का टाइमर लगा पाएंगे। और ऑफ का टाइमर लगाना है तो एसी के रिमोट में एसी ऑन स्टेट में होनी चाहिए, मतलब रिमोट में ऐसा ऑन वाला साइन शो होना चाहिए, तभी वो ऑफ का टाइमर लगेगा। बत्तीस हज़ार नौ सौ नब्बे के प्राइस से शुरू होती हैं एसियाँ।
बाकी मोर डिटेल्स मैं डिस्क्रिप्शन में डाल ही दूंगा, लिंक्स भी वहीं पर डले हुए हैं। मेरे हिसाब से इस प्राइस रेंज में इस टाइप की एसीज मिलना इतने अच्छी पावरफुल कूलिंग के साथ, बयालीस साल के ओनिडा के ट्रस्ट के साथ और मेक इन इंडिया के ब्रांड के साथ काफ़ी मुश्किल है। और पावरफुल कूलिंग और हाई एफिशिएंसी तो है ही। I think you should just get it. Description में लिंक दिया हुआ है। मेरी तरफ से a huge thumbs up for this these ACs. आप बिल्कुल जाके खरीद सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। Thank you for watching this video guys. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो hit like, get subscribed and check out other videos also. Thank you very much.